हेलो दोस्तों, आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज बनाते हैं कुछ शलगम के साथ में। तो ये शलगम मैंने अच्छी तरीके से छील के इस तरीके से पीसेस में कट कर लिए हैं और यकीन मानिए इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनती है कि आप हर बार बनाना इसको चाहेंगे कि हर सीज़न में मैं इसको बनाऊँ। तो मुझे इसको भूनना है तो मैंने दो टेबलस्पून ऑयल लेके, cooking ऑयल लेके इसमें भूनने के लिए रख दिया है पतले पतले स्लाइसेस में कट करने के बाद में। और इसको मैंने छीलने से पहले ही वॉश कर लिया था और बहुत अच्छे से ये धुल भी गए थे क्योंकि इनमें मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है। और ये देखिए हल्के हल्के से ये जब गुलाबी हो जाएंगे, कलर चेंज कर लेंगे, तब इन्हें हमें निकाल लेना है। और इसी में हम बनाएंगे तड़का। तो तड़के के लिए मुझे चाहिए कि ये एक चम्मच जीरा और मैंने इसमें दो टेबलस्पून और ऑयल डाला है, ज़्यादा नहीं चाहिए हमें। और ये डाल दिया है मैंने लहसुन, हरी लहसुन डाली है, साथ ही डाल दिया है प्याज भी। तो ये भी बहुत अच्छे तरीके से भुन जाएगा। फिर इसमें ऐड करेंगे हम और चीज़ें जो हमें डालनी है। और आशा करते हैं आप मेरे चैनल पे नए हैं नए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा क्योंकि आपका एक लाइक, एक कमेंट हमारे को बहुत मोटिवेट करता है और ये रेसिपीज़ आपको बहुत अच्छी लगती होंगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए नहीं पुराने हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपने फुल वॉच किया, thank you so much. तो चलिए ये मेरे प्याज बहुत अच्छे से भुन चुके थे तो मैंने अब इसमें ऐड कर दिया है टमाटर। तो ये मैं टमाटर भी ऐड करूँगी। टमाटर ऐड किया है तो नमक भी जाएगा, तो मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहीं पे भी नमक ऐड कर दिया है सारा जितना मुझे चाहिए। और ये देखिए बहुत अच्छे से तैयार हो गए हैं टमाटर। तो ये हल्के से अभी इनमें पानी है तो मैं इसी में मटर डाल दूँगी क्योंकि मुझे इनमें पानी ऐड नहीं करना। मैं बनाऊंगी सूखी शलगम की मटर की सब्ज़ी, बहुत ही अच्छी लगती है, ज़रूर ट्राई कीजिए, मस्ट ट्राइड रेसिपी है और सीज़न है तो खाना तो बनता ही है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसको मैं मटर को भी भून लूँगी और ये सॉफ्ट हो जाएंगे क्योंकि सीजनल मटर है तो सॉफ्ट तो वैसे भी है, कच्ची मटर आ रही है बिल्कुल, तो ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। और अभी इसमें ऐड कर देंगे हम कुछ मसाले। तो सूखे मसाले इसमें जाएंगे, बेसिक से मसाले जाते हैं, पर इसमें एक ट्विस्ट डालूंगी मैं जो कि मैंने बनाकर रख रखा है। तो मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है, आधा चम्मच देगी मिर्च डाली है और ये गरम मसाला डाल दिया है और आधा ही चम्मच मैंने डाला है हल्दी का भी। तो बहुत अच्छे से ये बस बन के सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो ये बेस हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। अब ये ट्विस्ट है, ट्विस्ट है ये जो मैंने चटनी बना के रखी थी सूखी, तो मैं इस तरीके से इन्हें सब्जियों में ऐड कर देती हूँ जब कोई रेसिपी बनाती हूँ। और खाने में बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये भी अब हम ऐड कर देंगे मसाला ऐड करने के बाद में शलगम। तो ये भुने हुए शलगम मुझे ऐड करने हैं तो मैं इन्हें भी ऐड कर लेती हूँ और बहुत ही अच्छी सी ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी और खाने में तो ये लाजवाब लगती है। तो चलिए इसमें सिर्फ दो टेबलस्पून मुझे पानी ऐड करना है ताकि जो हमारी थोड़ी बहुत सब्ज़ी का जो मसाला है वो अच्छी तरीके से लग जाए। और ये देखिए कितना पानी इसने रिलीज़ कर दिया है। शलगम में बहुत अच्छा पानी का कंटेंट होता है तो ये अपना पानी भी बहुत अच्छे से रिलीज़ करता है। तो इसलिए मुझे सिर्फ दो टेबल स्पून ही पानी ऐड करना था ताकि मसाले जले नहीं और बहुत अच्छे से ये ग्रेवी में लग जाए। तो चलिए अब इसको बिल्कुल सूखी सब्ज़ी बनाऊंगी। अगर आप इसको रसे वाली बनाना चाहते हैं तो आप इस स्टेज पे इसको फिनिश कर सकते हैं, पर मैं इसको बिल्कुल सूखी सब्ज़ी बनाऊंगी। बहुत ही अच्छी लगती है। ये मेरी मम्मी की रेसिपी है, मेरी मम्मी को बहुत पसंद है शलगम मटर की सब्ज़ी। तो ये अब फाइनल ये जब सूख जाएगी सब्ज़ी तो इसमें मैं ऐड कर दूंगी ये हरा धनिया। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो thank you so much.